Hello and welcome to the TechInfo247 YouTube channel. आज का ये वीडियो दोस्तों इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए एक एप्लीकेशंस का रिव्यू करने वाला हूँ जो बेस्ट एप्लीकेशन है for routine setup, workout planning and all that. और यह वीडियो जो है स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए इस एप्लीकेशंस के बारे में जान लेते हैं। एप्लीकेशन का दोस्तों नाम है stuff to do list widget. इस एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से या आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड हो जाने के बाद इसे ओपन करेंगे। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो एक पेज ओपन होगा जिसे आप ऐड पर क्लिक कर देंगे। ऐड पर क्लिक करने के बाद ये जो एप्लीकेशन है आपके स्क्रीन पर इस तरह से शो होने लगेगा। यहाँ से आप जो भी planning करना चाहते हैं उसे इसमें टाइप करेंगे। जैसे हमने पहले ही ये बताया कि ये एप्लीकेशन स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट है फॉर Routine सेटअप। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन करते हैं, ये एप्लीकेशन उनके लिए रामबाण साबित होने वाला है। सिंपली आपको करना क्या है, जो भी आपका planning है उसको इसमें टाइप करेंगे समय को दर्शाते हुए। जैसे इसमें आप देख रहे होंगे कि इसमें today, tomorrow, upcoming and some day का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो उसके बेसिस पर आप planning करेंगे और Routine बनाएंगे पढ़ने के लिए। आप इसको कंटिन्यू प्रेस करेंगे तो आप इस पेज को रिसाइज भी कर सकते हैं, यहाँ से बड़ा भी कर सकते हैं, इसको फुल स्क्रीन भी आप इसको कर सकते हैं। Routine को सेटअप करने के लिए इस पर प्रेस, इसके बाद यहाँ से इसको हम डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद इसमें हम टाइप करेंगे जो आप जिस समय सुबह उठना चाहते हैं, चाहे जो भी समय का आप planning करना चाहते हैं, जो भी समय का आप Routine सेटअप करना चाहते हैं उसको इसमें टाइप करेंगे। इसके बाद इस टाइम में आप जो करेंगे उसको आप यहाँ पे लिख देंगे। सुबह मान लीजिए मॉर्निंग हमको वॉकिंग पे जाना है, वॉकिंग लिख देंगे। इसके बाद सुबह सात बजे से हमको रीडिंग के लिए पढ़ने बैठना है, तो सुबह मॉर्निंग का सात लिख देंगे। इसके बाद आप लिखेंगे इसमें उस सब्जेक्ट का जो आप सुबह सात बजे पढ़ना चाहते हैं। इसके बाद इसको ओके प्रेस कर देंगे तो आपके स्क्रीन पर इस तरीके से शो होने लगेगा। तो इसी तरीके से आप अब टुडे का, टुमारो का, अपकमिंग का, सम डे का आप planning और Routine बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो इस वीडियो के कमेंट में आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं।